दोस्तों नमस्कार, कर्नल अजय CEO Ajayastromoneyguru first global astro finance digital channel से आपसे मुखातिब होता हूं। आज 15 मार्च सन 2024। दोस्तों आज के एपिसोड में हम ऑयल सीड्स की एक महत्वपूर्ण फसल, रबी की एक महत्वपूर्ण ऑयल सीड की फसल चर्चा करेंगे सरसों के ऊपर। सबसे पहले तो सरसों के भाव और उसके बाद फिर आगे की विश्लेषण। दोस्तों आपको याद होगा पिछले साल रबी तिलहन सम्मेलन जो जयपुर में आयोजित किया गया था, उसमें आपको हमने सरसों पर सबसे पहले देश में तेजी की बात कही थी मार्च महीने में साल 2023 में। वो ऐतिहासिक सत्य है कि और उसके बाद शानदार तेजी दर्ज हुई और अप्रैल महीने में हमने कहा था कि समय पर मुनाफा जरूर वसूल कर लीजिएगा और उसके बाद अप्रैल 2023 में के बाद लगातार सरसों के अंदर गिरावट भी दर्ज हुई। महत्वपूर्ण यह है कि कहां पर आपको माल लेना है और कहां आपको मुनाफा लेना है, ये एक्सपीरियंस विश्लेषण पर निर्भर करेगा। तो दोस्तों हमारा चैनल आपको लगातार अपडेट और विश्लेषण देने का प्रयास करता है। दोस्तों सबसे पहले आज हम चर्चा करेंगे सरसों के जयपुर के भाव छप्पन सौ के भाव हैं, दिल्ली में सरसों के भाव आज चौवन सौ पचास हैं, बरवाला में इक्यावन सौ के भाव हैं, हिसार के अंदर पाँच हज़ार से इक्यावन सौ के भाव हैं। ये भाव आपको अजय एस्ट्रोमनी गुरु द्वारा प्रोवाइड किए जा रहे हैं। मुरैना में पैंतालीस सौ से बावन सौ के भाव हैं, सौ रुपये की आज शानदार तेजी है। मस्टर्ड ऑयल कच्ची घानी के भाव एक हज़ार साठ रुपये हो गए हैं, यहाँ चालीस रुपये की शानदार तेजी है। सरसों तेल एक्सपेलर के भाव भी एक हज़ार पचास रुपये की के भाव, साथ साथ पोरसा के अंदर सरसों उनचास सौ पचहत्तर रुपये के भाव हैं। ग्वालियर के अंदर सरसों के भाव अट्ठा अड़तालीस सौ से इक्यावन सौ के भाव हैं। दोस्तों सरसों के भाव ऑयल कंटेंट्स के आधार पर निर्धारित होते हैं और जिस इलाके में जितना सकी सरसों में जितना ऑयल कंटेंट होता है उसी हिसाब से उसके भाव निर्धारित होते हैं। दोस्तों यदि हम पिछले सीजन की बात करें तो अप्रैल के बाद सरसों के भाव निरंतर गिरते चले गए थे और जिसका अनुमान हमने आपको दिया था, यानी तेजी और मंदी दोनों का सटीक अनुमान हमने दिया था। दोस्तों इसका प्रमुख कारण लगभग सभी विशेषज्ञ, व्यापारीगण और किसान यही कहते हैं, इसका प्रमुख कारण लगातार इंपोर्टेड सस्ता खाद्य तेल था। भारतीय बंदरगाहों पर लगातार इंपोर्ट हुआ था और, और इससे भारतीय बाजारों के अंदर खाद्य तेलों में तेजी बन नहीं पाई थी।
दोस्तों, कुछ इलाकों, कुछ राज्यों में किसान परेशान भी रहे थे क्योंकि उनको भाव नहीं मिल रहा था। छोटे तेल के व्यापारी या छोटे तेल मिल वे भी काफ़ी परेशानी थे क्योंकि उनको उनके भाव ही नहीं मिल रहे थे। लेकिन इस साल यदि हम चालू सप्ताह में देखें तो लगभग दो सौ रुपये की शानदार तेजी देखी गई है। और आपको याद होगा कि मार्च महीने में हमने आपको अग्रिम अनुमान दिया था कि हमें तेजी नजर आ रही है, चाहे सरसों हो, सोयाबीन हो, पाम हो या फिर सूरजमुखी, इन सभी ने पिछले पंद्रह दिनों में शानदार एक तरफा तेजी दर्ज हुई है। साथ साथ ये भी है कि पुरानी सरसों का स्टॉक इस बार बहुत ज़्यादा नहीं है क्योंकि पूरे वर्ष palm oil सहित बाकी खाद्य तेलों का आयात सस्ते भावों में होता रहा, जिसके कारण पिराई लागत महंगी होने से सरसों पिराई की में कम रही थी। इस सब के बावजूद भी सरसों की बिजाई यूपी, हरियाणा, राजस्थान, पंजाब सहित लगभग सभी उत्पादक राज्यों में किसानों ने थोड़ा सा कम जरूर किया है, लेकिन फसल इस बार शानदार आ रही है। क्योंकि साथ साथ ये भी एक सोचने वाली बात है कि सीजन के बाद पूरे वर्ष सरसों ने मंदा देखा है और जो सरसों गत वर्ष छः हज़ार पचास इकसठ सौ रुपये के भाव प्रति क्विंटल बिकी थी और उसके भाव वर्तमान में पचपन सौ पचास से पचपन सौ सत्तर रुपये प्रति क्विंटल चल रहे हैं तथा इसके तेल के भाव भी एक सौ छह रुपये प्रति किलो के आसपास जो हैं। और जयपुर के भाव हमने प्रोग्राम के प्रथम भाग में आपको अपडेट किया है। पिछले साल यदि हम देखें तो सरसों का उत्पादन का अनुमान लगभग 123 से 124 लाख मैट्रिक टन के करीब आया था और जयपुर स्थित बिरला सभागार में सेमिनार जब हुई थी उसमें 113 लाख मैट्रिक टन सबने सहम, आम सहमति से बात की थी। दोस्तों, अब महत्वपूर्ण यह है कि इस बार लगभग 118 से 120 लाख मैट्रिक टन की बात बाजार में चल रही है और साथ साथ ये भी है कि ए, हमारा ये कहना है कि हम सरसों की पैदावार के ऊपर ही सबसे ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। दूसरी महत्वपूर्ण बात हमारा ये कहना है कि हम लोग सरसों की पैदावार की ऊपर बात कर रहे हैं, खपत के ऊपर बात कर रहे हैं, लेकिन सबसे महत्वपूर्ण यह है कि हमें भारत जो है खाद्य तेलों में आत्मनिर्भर नहीं है। लगभग 50% खाद्य तेलों का आयात हमें करना पड़ता है अपनी ज़रूरत को पूरा करने के लिए। और विश्व में यदि सरसों का उत्पादन देखा जाए तो भारत का प्रमुख स्थान नहीं है। पूरे वर्ल्ड में देखा जाए तो रेपसीड और सरसों का जो उत्पादन है भारत लगभग 8 से 10 प्रतिशत का योगदान करता है। अब महत्वपूर्ण यह है कि यदि फसल एक दो प्रतिशत कम या ज़्यादा आ जाए, दो lakh ton पाँच lakh ton plus minus हो जाए, उसका फर्क क्या पड़ेगा। पिछले साल भी फसल अच्छी थी लेकिन इंपोर्टेड ऑयल्स ने पूरा हिसाब बिल्कुल बिगाड़ दिया था और लगातार परेशानियां देखने को मिली थी।
तो महत्वपूर्ण दोस्तों यही होता है कि आपकी फसल का जो निर्धारण है निर्धारित करेगा कि अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में खाद्य तेलों के भाव क्या रहें और कितना हम इंपोर्ट करें और उस पर ड्यूटी कितनी लगे। साथ साथ यदि हम मंडियों में आवक की बात करें तो देश भर की मंडियों में पुरानी सरसों लगभग एक लाख बोरी आने की बात चल रही है। साथ साथ नई सरसों लगभग पाँच दशमलव पाँच लाख बोरी की डेली आवक बताई जा रही है। लेकिन इसके बावजूद भी उत्पादक मंडियों में भाव छियालीस से अड़तालीस सौ रुपये प्रति क्विंटल नमी के हिसाब से सरसों बिक रही है। और यदि हम पिछले यदि दस से बारह दिन पंद्रह दिन छोड़ दें तो सरसों के दामों में कोई बहुत ज़्यादा इजाफा नहीं देखा जा रहा है पिछले साल के मुकाबले। जयपुर पाउच में जीएसटी के अतिरिक्त देखा जाए तो सरसों चौवन सौ रुपये से बढ़कर पचपन सौ पचास रुपये प्रति क्विंटल है। इसका तेल के भाव भी लगभग एक सौ छह रुपये प्रति किलो से बढ़ गया है। कुल मिलाकर यदि देखें तो उत्पादक मंडियों में सूखी सरसों सैंतालीस सौ अड़तालीस सौ रुपये की और बयालीस कंटेंट की जो सरसों है जो जयपुर के अंदर साढ़े पचपन सौ छप्पन सौ रुपये के आसपास की है। तो दोस्तों महत्वपूर्ण ये रहेगा कि अप्रैल मई महीना कैसा रहे, क्योंकि मार्च अंत और अप्रैल के अंदर मंडियों में भरपूर सरसों की आवक होगी। सभी मार्केट विशेषज्ञ अपना अपना अनुमान दे रहे हैं। तो दोस्तों सरसों, सोयाबीन, सूरजमुखी, कैस्टर सीड, मूंगफली और तिल सभी का विश्लेषण आप हमारे चैनल पर प्राप्त कर सकते हैं और विशेष रिसर्च रिपोर्ट के लिए आप व्यक्तिगत संपर्क भी कर सकते हैं, लेकिन याद रखिएगा वो भुगतान करने पर ही उपलब्ध होगी, क्योंकि कोई भी चैनल सभी चीज निःशुल्क उपलब्ध नहीं करा सकता। दोस्तों आपने हमारे चैनल को जो प्यार और मान और सम्मान दिया है उसके लिए मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूं, धन्यवाद प्रेषित करता हूं। एक लाख उन्नीस हजार से ज़्यादा सब्सक्राइबर, एक करोड़ ग्यारह लाख से अधिक व्यू इस बात की सूचना दे रहे हैं कि ये चैनल आपके ने कितना इसको मान सम्मान दिया है। दोस्तों oil seeds, pulses, grains, spices, cotton, metal, इन सभी पर हमने आपको जो अपडेट दिए हैं वो काफ़ी हद तक सही साबित हुए हैं। दोस्तों ये जो चैनल हमने आप लोगों के लिए, आपसे मुखातिब होने के लिए, आपसे रूबरू होने के लिए प्रसारित होता है, इसमें आप अपनी राय भी दे सकते हैं। यदि आप आपके खेत का, आपकी मंडी का कुछ विश्लेषण देना चाहें, कोई रिपोर्टिंग देना चाहें तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। हम आपको अपने चैनल पे पूरा मौका देने का प्रयास करेंगे। All the very best, good luck, happy trading.